नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका Bharat@9 में। कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसानों को शुक्रवार को बड़ी कामयाबी मिली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कृषि कानूनों को वापस लेने का ऐलान कर दिया। ये वही कृषि कानून थे जिन्हें लेकर सरकार का दावा था कि ये कृषि क्षेत्र में सुधार के लिए लाए गए हैं। वहीं कई किसान संगठन इन्हें काले कानून बताकर पिछले एक साल से आंदोलन कर रहे थे। सरकार के इस ऐलान को किसान संगठनों ने अपनी जीत करार दिया है, लेकिन मोदी सरकार को बैकफुट पर लाना किसान संगठनों के लिए इतना आसान नहीं था। इसके लिए किसानों ने पहले बॉर्डर पर डेरा डाला, फिर इस रणनीति को सड़कों तक पहुंचाया, नेताओं का घेराव किया गया। इसके अलावा किसान नेताओं ने भाजपा को वोट से चोट देने की भी कोशिश की। तो दिल्ली की सीमाओं पर डेरा डाला। सितंबर में केंद्र सरकार तीन कृषि कानून, व्यापार और वाणिज्य विधेयक 2020, मूल्य आश्वासन और कृषि सेवाओं पर कृषि सशक्तिकरण एवं संरक्षण अनुबंध विधेयक 2020 और आवश्यक वस्तु संशोधन बिल 1955 लाई थी। हालांकि इन कृषि कानूनों के विरोध में नवंबर 2020 से किसान संगठन सड़कों पर उतर आए। किसानों ने दिल्ली के सिंघू, टीकरी और गाजीपुर बॉर्डर पर डेरा डाला। किसान अपने साथ-साथ राशन पानी भी लेकर आए। किसानों ने ऐलान किया कि जब तक सरकार कानून वापस नहीं लेगी वो बॉर्डर पर डटे रहेंगे। किसानों ने दावा किया कि उनके पास सालों तक आंदोलन करने के लिए राशन पानी की व्यवस्था है। सोशल मीडिया पर खोला मोर्चा। दिल्ली के घेराव से शुरू हुए इस आंदोलन में सोशल मीडिया ने भी अहम भूमिका निभाई। किसान संगठन के नेता ट्विटर, फेसबुक समेत अन्य सोशल मीडिया माध्यमों पर काफी सक्रिय रहे। किसान नेता राकेश टिकैत आंदोलन से लोगों को जोड़ने के लिए ट्विटर पर काफी सक्रिय नजर आए। इसके अलावा संगठन के सोशल मीडिया पेज पर भी आंदोलन के बारे में लगातार जानकारियां दी गई। महापंचायतों का लाइव टेलीकास्ट किया गया। 26 जनवरी को बैकफुट पर आया किसान आंदोलन। किसानों ने 26 जनवरी 2021 के दिन ट्रैक्टर परेड निकाली थी। इस दौरान हिंसा हुई। लाल किले पर भी जमकर उपद्रव हुआ। हिंसा के बाद आंदोलन लगभग खत्म होने की कगार पर आ गया था। चारों तरफ इस घटना की निंदा हो रही थी, लेकिन 29 जनवरी को राकेश टिकैत के आंसू रंग लाए और आंदोलन को फिर खड़ा कर दिया। टिकैत के आंसुओं ने न सिर्फ आंदोलन को खत्म होने से बचाया, बल्कि उन्हें भी किसान आंदोलन का बड़ा चेहरा बना दिया। भाजपा नेताओं की गांव में नो एंट्री। हरियाणा, पंजाब और uttar pradesh में किसान आंदोलन का सबसे ज्यादा असर दिखा। इसमें से पंजाब और uttar pradesh में अगले साल विधानसभा चुनाव है। पंजाब के कई गांवों में भाजपा नेताओं की एंट्री पर रोक लगा दी गई। यहां तक कि पंजाब में मुक्तसर जिले के मलौट में कृषि कानूनों के समर्थन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पहुंचे भाजपा विधायक अरुण नारंग को दौड़ा दौड़ाकर पीटा गया। उनके कपड़े तक फाड़ डाले गए। हरियाणा और पंजाब के तमाम गांवों में भाजपा जेजेपी नेताओं की एंट्री पर बैन लगा दिया गया।
यूपी के अमरोहा में भी कई गांवों में भाजपा के नेताओं की एंट्री पर बैन संबंधी बोर्ड देखे गए। नेताओं की घेराबंदी हुई। हरियाणा में किसानों ने नेताओं की घेराबंदी की। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला के कार्यक्रमों के दौरान भी किसानों ने जमकर हंगामा किया। करनाल में तो खट्टर के कार्यक्रम में पुलिस को लाठीचार्ज तक करना पड़ा। हरियाणा के रोहतक के किलोई गांव में एक मंदिर में पूर्व मंत्री समेत तमाम भाजपा नेताओं को किसानों ने बंधक बना लिया था। कई घंटों बाद पुलिस ने भाजपा नेताओं को छुड़वाया था। एक साल से यही हो रहा था। गाजीपुर बॉर्डर पर डेरा डाले किसान बैठे हुए थे। तमाम टीवी चैनल, बड़े-बड़े चैनल वहां पहुंच रहे थे और हर रोज यही पूछ रहे थे कि आंदोलन कब तक चलेगा, क्योंकि कई दौर की बातचीत हो चुकी थी सरकार और किसानों के बीच, लेकिन कोई हल निकलता हुआ नजर नहीं आ रहा था। वोट से चोट का ऐलान। राकेश टिकैत ने चुनाव में वोट से चोट देने का ऐलान किया था। हालांकि उन्होंने साफ कर दिया था कि वे किसी नेता के साथ मंच साझा नहीं करेंगे। टिकैत पश्चिम बंगाल में भाजपा के खिलाफ प्रचार करने पहुंचे थे। टिकैत ने यूपी, एमपी, राजस्थान, हरियाणा में कई जगह महापंचायतें की। हरियाणा में एक विधानसभा सीट पर हुए उपचुनाव में भाजपा को हार का भी सामना करना पड़ा। तो ये वो पहलू थे जिनको लेकर ये कहा जा सकता है कि शायद यही वजह है जिसकी वजह से सरकार को पीछे हटना पड़ा है। तो बीजेपी के बयान क्या है वो भी आपको सुनवाते हैं।
साथियों, हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के कृषि जगत के हित में, देश के हित में, गांव गरीब के उज्जवल भविष्य के लिए पूरी सत्यनिष्ठा से, किसानों के प्रति पूर्ण समर्पण भाव से, नेक नीयत से ये कानून लेकर आई थी। लेकिन इतनी पवित्र बात, पूर्ण रूप से शुद्ध किसानों के हित की बात, हम अपने प्रयासों के बावजूद कुछ किसानों को समझा नहीं पाए। भले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोध कर रहा था, लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था। आज गुरु नानक देव जी का पवित्र प्रकाश पर्व है। ये समय किसी को भी दोष देने का नहीं है। आज मैं आपको, पूरे देश को ये बताने आया हूं कि हमने तीन कृषि कानूनों को वापस लेने का, रिपील करने का निर्णय लिया है।
इस महीने के अंत में शुरू होने जा रहे संसद सत्र में, इसी महीने में हम तीनों कृषि कानूनों को रिपील करने की संवैधानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे। एमएसपी को और अधिक प्रभावी और पारदर्शी बनाने के लिए ऐसे सभी विषयों पर भविष्य को ध्यान में रखते हुए निर्णय लेने के लिए एक कमेटी का गठन किया जाएगा। इस कमेटी में केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के प्रतिनिधि होंगे, किसान होंगे, कृषि वैज्ञानिक होंगे, कृषि अर्थशास्त्री होंगे। साथियों, हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी।
मित्रों, तीन कृषि कानूनों को आदरणीय प्रधानमंत्री जी द्वारा वापस लिए जाने का मैं uttar pradesh शासन की ओर से हृदय से स्वागत करता हूँ। हम सब जानते हैं कि तीन कृषि कानूनों को लेकर के कतिपय किसान संगठन आंदोलन कर रहे थे। आज गुरु पर्व पर प्रधानमंत्री जी ने लोकतंत्र में संवाद की इस भाषा का इस्तेमाल करते हुए तीनों कृषि कानून को वापस लेकर के जो ऐतिहासिक कार्य किया है, मैं इसके लिए उनके इस कदम का हृदय से स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। यद्यपि शुरू से ही इस संबंध में एक बड़ा समुदाय ऐसा था जो एक इस बात को मानता था कि किसानों की आमदनी को बढ़ाने के लिए इस प्रकार के कानून महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन कर सकते हैं, लेकिन उस सब के बावजूद जब कतिपय किसान संगठन इसके विरोध में आए थे, सरकार ने हर स्तर पर संवाद बनाने का प्रयास किया।
ये हो सकता है कि हमारे स्तर पर कोई कमी रह गई हो कि हम लोगों ने अपनी बात को उन लोगों को समझाने में हम लोग कहीं ना कहीं विफल रहे, जिस, जिसके कारण उन्हें आंदोलन के रास्ते पर आगे बढ़ना पड़ा था। लेकिन लोकतंत्र के इस भाव का सम्मान करते हुए तीनों कृषि कानून को वापस लेने और एमएसपी को लेकर के भी एक समिति के गठन करने का हम प्रदेश सरकार की ओर से हृदय से स्वागत करते हैं। गुरु पर्व की प्रदेशवासियों को हृदय से बधाई भी देते हैं, मंगलमय शुभकामनाएं भी व्यक्त करते हैं।
अनेक कृषि अर्थशास्त्रियों ने, वैज्ञानिकों ने लंबे समय तक अध्ययन किया और इसके परिणाम स्वरूप प्रधानमंत्री जी कृषि सुधार की दृष्टि से तीन कानून लेकर आए, जिनको लोकसभा और राज्यसभा ने पारित किया। उन कानूनों का लाभ निश्चित रूप से किसानों को मिलने वाला था और उन कानूनों के पीछे प्रधानमंत्री जी की साफ नीयत थी कि किसानों के जीवन में क्रांतिकारी बदलाव आए। लेकिन मुझे दुख है कि इन कानूनों का लाभ हम देश के कुछ किसानों को समझाने में सफल नहीं हो पाए। मैं इस अवसर पर उन लोगों को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ जिन्होंने हमारे साथ मिलकर, कृषि अर्थशास्त्रियों ने, वैज्ञानिकों ने, किसान संगठनों ने इन लाभों को समझाने की कोशिश की। मैं निश्चित रूप से उनका बहुत आभारी हूँ। प्रधानमंत्री जी ने लगातार इस बात की कोशिश की थी कि इन सुधारों के बाद देश के कृषि क्षेत्र में बदलाव आए, लेकिन कुछ ऐसी परिस्थितियाँ बनी जिसके कारण कुछ किसानों को इन कानूनों में आपत्ति दिखाई देती थी। यद्यपि तर्क के साथ हम लोगों ने चर्चा का रास्ता अपनाया, उनको समझाने की कोशिश की, लेकिन फिर भी हम सफल नहीं हुए। इसलिए प्रधानमंत्री जी ने आज गुरु नानक देव जी के प्रकाश पर्व के अवसर पर इन तीनों कानूनों को रद्द करने, रिपील करने का जो निर्णय किया है वह निश्चित रूप से स्वागत योग्य है।
अब विपक्ष के बयान क्या है वो भी सुनिए।
I am very, very proud of what the farmers are doing, and I fully support the farmers, and I will continue to stand with them. I raised their issue in a yatra in Punjab, and we will continue to do it. Mark my words, take it from me, these laws, the government will be forced to take them back. Remember what I said.
इसलिए मैं किसानों को बधाई देता हूँ, इस आंदोलन को बधाई देता हूँ और जिस तरीके से जनता का समर्थन जुटा, जिस तरीके से पूर्वांचल के किसान नौजवान सड़कों पे आ गए, सरकार घबरा करके इन कानून को वापस ले रही है। और ये जरूरी नहीं है सरकार के लोग ऐसे हैं, हो सकता है चुनाव के बाद फिर ऐसा कोई कानून ले आए। इसका भरोसा कौन दिलाएगा कि भविष्य में ऐसे कानून नहीं आएंगे जिससे किसानों को संकट में डाला जाए।
सब तरीके से घेर के उनको, उनके हौसले को तोड़ने की कोशिश की गई, लेकिन किसानों के लिए भी आज़ादी की लड़ाई थी। आज़ादी के दीवानों की तरह किसानों ने भी कमर कस के ये लड़ाई लड़ी और जीते। किसानों के प्रबल साहस के सामने वाटर कैनन का पानी सूख गया, सरकार की लाठियां टूट गई, कीलें गल गई, लेकिन सरकार उनका आत्मविश्वास और जज्बा नहीं तोड़ पाई। आज एक बात का दुख है, बहुत दुख है, 700 से ज्यादा हमारे किसानों ने अपनी जान गंवा दी। इसकी जरूरत नहीं थी, इनकी जानें बचाई जा। दिन भारतीय इतिहास में 15 अगस्त 26 जनवरी की तरह लिखा जाएगा। आज केंद्र सरकार को किसानों के संघर्ष के आगे झुकना पड़ा और तीनों काले कानून वापस लेने पड़े। आज सिर्फ किसानों की जीत नहीं हुई है, आज जनतंत्र की जीत हुई है।
और केंद्र सरकार ने उन विवादित कानूनों को अति देर से वापस लेने की घोषणा की, जबकि यही फैसला बहुत पहले ले लेना चाहिए था केंद्र की सरकार को, जिसके लिए देश के समस्त किसानों को हार्दिक बधाई। इसके साथ ही यदि ये फैसला केंद्र सरकार काफ़ी पहले ही ले लेती तो देश अनेकों प्रकार के झगड़े व झंझट आदि से बच जाता, लेकिन अभी भी किसानों को उनकी उपज का समर्थन मूल्य देने संबंधी राष्ट्रीय कानून बनाने की एक खास मांग भी, इनकी एक खास मांग भी अधूरी पड़ी है, जिसके लिए बीएसपी की मांग है कि केंद्र सरकार आने वाले संसद के शीतकालीन सत्र में इस संबंध में कानून बनाकर किसानों की इस मांग को भी जरूर स्वीकार करे।
पहले दिन से हम सब लोग अपोजिशन की पार्टी सब लोग कह रहे थे कि ये तीनों कानून अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। मोदी सरकार को कॉन्स्टिट्यूशन में कोई राइट ही नहीं था कि वो इस तरह कानून बनाए। दूसरा, ये सिर्फ कानून इसलिए बनाया गया क्योंकि मोदी अपने ईगो की सेटिस्फैक्शन के लिए, अपनी अनानियत और हम जिसको हिंदी में कहते हैं अहंकार के लिए उन्होंने ये, ये कानून बनाया। और उस, इस गलत और काले कानून की वजह से 700 किसानों को अपनी जानें खोने, खोनी पड़ी। अगर वो अपने ईगो को बाजू रखते और अपने संविधान को सामने रखते तो ये कानून बनता नहीं और ये 700 किसान अपनी जान उनको देनी नहीं पड़ती। तो ये फैसला बहुत देर के बाद हुआ है, बहुत देर लगा दी मेहरबान आते आते। और तीसरी बात यह है कि मोदी, ये मैं शुरू से कह रहा हूँ, ये सरकार डरती है जब जनता रोड पर निकलकर प्रोटेस्ट करती है।
कृषि कानूनों को वापस लेने के लिए दिए गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 18 मिनट के संबोधन में 1430 शब्द थे। इसे समझना बेहद जरूरी है। कानून वापसी घोषणा से पहले भूमिका बांधने में एक हजार सड़सठ शब्द, घोषणा करने में छियासी और घोषणा की वजह बताने में 227 शब्द कहे गए। सबसे पहले वो छियासी शब्द जानिए जो पीएम मोदी उनसठ सेकंड में बोले। साथियों, मैं देशवासियों से क्षमा मांगते हुए सच्चे मन से और पवित्र हृदय से कहना चाहता हूं कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रह गई होगी, जिसके कारण दिए के प्रकाश जैसा सत्य कुछ किसान भाइयों को हम समझा नहीं पाए। आज गुरु नानक देव जी का प्रकाश पर्व है। ये समय किसी को भी दोष देने का नहीं। आज मैं आपको पूरे देश को ये बताने आया हूं कि हमने तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने का री अपील करने का निर्णय लिया है। इसमें उन्होंने क्षमा मांगा, सच्चे मन, पवित्र हृदय, तपस्या में कोई कमी रह गई, ये समय किसी को भी दोष देने का नहीं। कहने के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने 19 शब्द बोले कि ये बताने आया हूं कि हमने तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने का री अपील करने का निर्णय लिया है। अब इस भूमिका को समझिए कि 50 साल के सार्वजनिक जीवन का हवाला देते हुए उन्होंने 41 बार किसान शब्द इस्तेमाल किया और ये पहली बार था जब पीएम मोदी किसी सरकारी फैसले को वापस लेने का ऐलान कर रहे थे और इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल कर रहे थे। पीएम बार-बार किसान शब्द का इस्तेमाल कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अपने 5 दशक के सार्वजनिक जीवन में मैंने किसानों की परेशानियों को, उनकी चुनौतियों को बहुत करीब से देखा, महसूस किया। इसलिए जब देश ने मुझे 2014 में प्रधानमंत्री के रूप में सेवा का अवसर दिया तो हमने कृषि विकास, किसान कल्याण को सर्वोच्च प्राथमिकता दी। कृषि कानून की वापसी के बाद जो शब्द पीएम मोदी ने बोले उसमें सिर्फ एक बार उन्होंने आंदोलनरत किसान साथियों का जिक्र किया। आंदोलन शब्द उन्होंने एक बार भी नहीं बोला, लेकिन उन्होंने किसानों से एक विनती की कि मैं आज अपने सभी आंदोलनरत किसान साथियों से आग्रह करता हूं कि आज गुरु पर्व का पवित्र दिन है, अब अपने अपने घर लौट जाएं, अपने खेत में लौटे, अपने परिवार के बीच लौटे। तो आइए एक नई शुरुआत करते हैं, नई सिरे से आगे बढ़ते हैं। 14 महीने की तकरार, एक साल लंबा आंदोलन, 11 दौर की बातचीत, सुप्रीम कोर्ट का दखल और सैकड़ों किसानों की मौत के बाद आखिरकार मोदी सरकार को झुकना पड़ा है। पीएम मोदी ने शुक्रवार सुबह 9 बजे देश के नाम संबोधन में तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने की घोषणा की। इसी महीने होने वाले संसद सत्र में इसकी कानूनी प्रक्रिया भी पूरी की जाएगी। तो इससे यह समझा जा सकता है कि आखिरकार एक साल से जो चीजें लंबित थी उन पर फैसला लिया गया और आगे फैसला और भी लिया जाएगा। आगे क्या कार्रवाई होगी इस पर भी नजर बनी हुई है। लेकिन सवाल यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बेहद भावुक नजर आए।
25 नवंबर 2020 को नए कृषि कानूनों के विरोध में पंजाब और हरियाणा के किसानों ने दिल्ली चलो आंदोलन शुरू किया। हालाँकि कोरोना की वजह से दिल्ली पुलिस ने उन्हें प्रोटेस्ट करने की अनुमति नहीं दी। अब 26 नवंबर 2020 को दिल्ली की तरफ जा रहे किसानों को अंबाला में वाटर कैनन, आँसू गैस का सामना करना पड़ा। किसान नहीं झुके और फिर उन्हें शांतिपूर्ण प्रदर्शन की अनुमति मिल गई। अब 28 नवंबर को अमित शाह ने किसानों से कहा कि अगर वो बॉर्डर खाली कर दें तो वो बातचीत के लिए तैयार हैं। किसानों ने इस ऑफर को ठुकरा दिया और जंतर मंतर पर प्रदर्शन की मांग की। किसान बॉर्डर पर डटे रहे। वहीं 3 दिसंबर को सरकार और किसानों के बीच पहले दौर की बातचीत हुई, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकल सका। 5 दिसंबर को दूसरे दौर की बातचीत से भी कोई समाधान नहीं निकला। बातचीत में किसान अपना खाना खुद लेकर जाते थे। 13 दिसंबर को केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने किसान आंदोलन में टुकड़े टुकड़े गैंग का हाथ होने का आरोप लगाया। 21 दिसंबर को किसानों ने प्रोटेस्ट साइट पर एक दिन की भूख हड़ताल भी की। 30 सितंबर को छठवें दौर की बातचीत में सरकार और किसानों के बीच कुछ आगे बढ़ी। सरकार ने पराली जलाने पर लगने वाली पेनल्टी और इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल 2020 में बदलाव किए। हालाँकि किसान कृषि कानून की वापसी पर अड़े रहे। 26 जनवरी 2021, इस शब्द को गौर से सुनिएगा। 26 जनवरी 2021 को रिपब्लिक डे के मौके पर किसानों ने ट्रैक्टर परेड निकाली। पुलिस के साथ झड़प हुई। किसानों ने पब्लिक प्रॉपर्टी और पुलिसकर्मियों पर भी हमला किया। लाल किले पर कुछ किसान चढ़ गए और निशान साहिब फहरा दिया। 26 जनवरी 2021 की हिंसा के बाद किसान आंदोलन बैकफुट पर आ गया था। 28 जनवरी को राकेश टिकैत बातचीत के दौरान भावुक हो गए, जिससे पूरा मामला पलट गया। वीडियो वायरल होते ही हजारों किसान रातों रात गाजीपुर बॉर्डर पहुँच गए। 5 मार्च 2021 को पंजाब विधानसभा ने एक संकल्प पत्र पास किया और किसानों के हित में 3 कृषि कानून वापस लेने का फैसला किया। 6 मार्च को किसानों ने दिल्ली बॉर्डर पर 100 दिन पूरे किए। 28 अगस्त 2021 को करनाल में प्रदर्शनकारी किसानों पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया, कई घायल हो गए। करनाल एसडीएम आयुष सिन्हा का वीडियो वायरल हुआ। सरकार ने मामले की जांच के आदेश दिए। 3 अक्टूबर को किसानों ने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र का विरोध करते हुए काले झंडे दिखाए। इसी दौरान एक गाड़ी ने किसानों को कुचल दिया। इसमें 4 किसानों की मौत हो गई। इसके बाद भड़की हिंसा में किसानों ने एक ड्राइवर समेत 4 लोगों को पीट पीट कर मार डाला। इसमें अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा समेत 14 लोगों के खिलाफ हत्या और आपराधिक साजिश का केस दर्ज है। संयुक्त किसान मोर्चा के 500 किसानों को शीतकालीन सत्र में रोजाना शांतिपूर्ण ट्रैक्टर मार्च करने का फैसला किया गया। 26 नवंबर को किसान आंदोलन को एक साल पूरे होने पर भी बड़े प्रदर्शन की तैयारी कर रखी है। 19 नवंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने की घोषणा की। उन्होंने कहा कि हम कुछ किसानों को समझाने में विफल रहे। किसान नेता राकेश टिकैत का कहना है कि जब तक संसद में कृषि कानून वापस नहीं होगा तब तक वो नहीं हटेंगे।
जब हम लोग रिटायर्ड होके आते हैं तो हमें अपने क्षेत्र में एडजस्ट होने में हमें सोचना पड़ता है कि आखिर ये दुनिया है कैसी। जब हम यहाँ आते हैं तो देखते हैं कि हमारे किसान भाई, हम किसान परिवार से गए और किसान परिवार में आए, आज हम खेती कर रहे हैं।
सिर फूटे हैं, हड्डियाँ टूटी हैं, उनके परिजनों को उचित मुआवजा मिलेगा।
इसके बाद जितने डीजल इंजन के ऊपर सरकार कानून लेके आई है, दस साल लाइफ कर दी, ये कम से कम चालीस साल चाहिए, क्योंकि आज हमारे घर खेत में पचास साल पुराने ट्रैक्टर भी सर्विस हालत में है, काम कर रहे हैं खेती के। उसके बाद बिजली अमेंडमेंट बिल है और बिजली, पानी, गैस, पेट्रोल, डीजल, इसके रेट सरकार आधे करे।
आज गुरु पर्व का दिन है और ऐसे में आज देश के प्रधानमंत्री ने गाजीपुर बॉर्डर और दिल्ली के अलग अलग बॉर्डरों पर धरना दे रहे किसानों से धरना खत्म करने की अपील की है। क्या है पूरा मामला जानने के लिए हम गाजीपुर बॉर्डर पर पहुंचे हैं और हमारे साथ किसान मौजूद हैं, इनसे हम बात करते हैं। आज प्रधानमंत्री मोदी ने अपने संबोधन में कहते हुए कहा कि आंदोलन खत्म कीजिए, जो तीन कानून हैं उनको हम वापस ले रहे हैं। किस तरह से देखते हैं इस फैसले को?
मैं ओपी कमांडो जिलाध्यक्ष अलीगढ़, भारतीय किसान यूनियन। खुशी भी है और रंज भी है। खुशी इस बात की है कि सकारात्मक पहले प्रधानमंत्री जी द्वारा और जो लंबी लड़ाई चल रही थी कानून के लिए व काले कानून वापसी के लिए, तो उस उसके लिए ये अच्छी पहल की है उन्होंने। इस बात की मुझे खुशी है कि दुख इस बात का है कि सात सौ किसान हमारे यहाँ पर शहीद हुए, जिनकी एक बार भी प्रधानमंत्री मोदी जी ने ट्वीट पे नहीं कहा, किसी तरह से कहीं सामने आके टीवी पे आके ये नहीं बोला कि मुझे दुख है उन किसानों का। तो इस बात का उनको नमन करते हुए इस बात का दुख भी है, दोनों बातें हैं। तो आज खुशी इस बात की है कि हम नकली से असली किसान बन गए और राष्ट्रद्रोही से राष्ट्रभक्त बन गए, खालिस्तानी से हम हिंदुस्तानी बन गए। आज इस बात की खुशी है हमें।
अच्छा, एक सवाल ये भी है कि अब यहाँ पर आंदोलन कब तक रहेगा?
आंदोलन जब अभी कल संयुक्त मोर्चा की मीटिंग है, उसमें यह फैसला लिया जाएगा कि आंदोलन कब तक रहेगा। और अभी किसानों को मिला कुछ भी नहीं है, केवल घोषणा हुई है और घोषणा इस तरह की हुई है जो साल भर से लाल किले से भी घोषणा करते रहते हैं प्रधानमंत्री जी, बहुत घोषणाएं करते हैं लेकिन घोषणाओं पर अमल नहीं करते हैं। तो इसमें कुछ दाव पेंच ना हो, ये देखना अभी बाकी है।
अच्छा, आपको प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो घोषणा किया है उस पर विश्वास नहीं है जब तक संसद में उसको क्या कर दिया ना जाए?
हाँ हाँ, तो उन्होंने विश्वास खोया है पिछले दिनों में, बहुत झूठ बोले हैं किसानों के प्रति और उनके भक्तों ने बहुत झूठ बोले, उनके मंत्री ने बहुत झूठ बोले हैं, तो इसलिए विश्वास थोड़ा कम हुआ है किसानों को, पर फिर भी स्वागत योग्य है। उन्होंने प्रधानमंत्री जी जो चीज़ बोली है उन, उनसे उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्दी एमएसपी की गारंटी भी वो देंगे और कृषि कानूनों पर संसद में भी बोलेंगे ये चीज़ है।
तो बिल्कुल देखिए, यहाँ पर जो किसान हैं अब खुशी भी जाहिर कर रहे हैं तो वहीं थोड़ा दुख भी जाहिर कर रहे हैं। ये तस्वीरें मैं आपको गाजीपुर बॉर्डर की दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे किस तरह से जो किसान और मीडिया कर्मी आपको चारों ओर दिखाई देंगे, क्योंकि आज गुरु पर्व के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन के बाद अब गाजीपुर बॉर्डर की तस्वीरें बदलने लगी हैं। हालांकि राकेश टिकैत यहाँ पर मौजूद नहीं है, लेकिन उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा है कि आंदोलन उसी तरह से चलता रहेगा जब तक ये जो कानून है उनको संसद में रद्द न कर दिया जाए। गाजियाबाद से मैं Jitendra Gautam, news world India.